व्यापारियों को संयुक्त राज्य अमेरिका में उत्पादन में कमी और भूराजनीतिक तनाव के खिलाफ लीबिया और नॉर्वे में बढ़ती कच्चे तेल की सप्लाई के विपरीत कारकों के चलते मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल विभिन्न सप्लाई और मांग संकेतकों को लेकर अनिश्चितताओं के कारण बाजार अत्यधिक अस्थिर बना हुआ है। फिलहाल लीबिया में इस महीने की शुरुआत में विरोध प्रदर्शनों के कारण उत्पादन बाधित होने के बाद 21 जनवरी को शरारा तेल क्षेत्र तीन लाख बीपीडी में उत्पादन फिर से शुरू हुआ। हालांकि संयुक्त राज्य अमेरिका में सप्लाई संबंधी बाधाएं बनी हुई हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने अपने 2024 वैश्विक तेल मांग वृद्धि पूर्वानुमान को बढ़ा दिया, जिसमें ओपेक के 2.25 मिलियन बीपीडी के अनुमान के विपरीत 1.24 मिलियन बीपीडी की वृद्धि की भविष्यवाणी की गई है। ऊर्जा सूचना प्रशासन ईआईए के अनुसार अमेरिकी कच्चे तेल के स्टॉक में उम्मीद से अधिक गिरावट आई है, लेकिन 12 जनवरी को समाप्त सप्ताह में गैसोलीन और डिस्टिलेट इन्वेंट्री में वृद्धि हुई है। डिलीवरी हब कुशिंग, ओक्लाहोमा में कच्चे तेल के स्टॉक में भी 2.1 मिलियन बैरल की कमी देखने को मिली है। Bureau report, Market Times TV.